ये जो नंबर है आप इसको ध्यान में रखें। ये नंबर पर आपको जो है फ़ोन करना है, लेकिन साथ ही साथ आपको फिर से याद दिला दूं, लिखा है कि पूछो जो भी पूछना है, अगले हफ्ते से ये प्रोग्राम नहीं होगा। जी हाँ, नहीं होगा। तो अगले हफ्ते से मंगलवार बुधवार आप फेसबुक पे हमारा इंतज़ार ना करें और ना ही इसकी वीडियो की अपलोड की मांग करें। दोस्तों, जल्दी से आपको बता दूं कि सैटरडे टू सैटरडे हम जो है मसीह मंथन बैठक के प्लेटफॉर्म से आप लोगों के लिए हिंदी ऑनलाइन चर्च ला रहे हैं। साथ ही साथ जिन जिनके पास में चर्चेस नहीं है, जिनके पास कलीसिया नहीं है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। जिस किसी के पास भारत में आपके पास कलीसिया नहीं है, क्योंकि दो तीन साल से लगातार आप लोग खरी शिक्षाओं को सुन रहे हैं और जिसके चलते आप लोगों को ये बताया जा रहा है कि जिस चर्च में लॉकडाउन के पहले से, वायरस के पहले से आप जाते थे, जहां अन्य भाषा यानी जिब्रिश, यहूदीवाद, दशमांश के नाम पे लूट, बहुत सारे गलत तरीके से वचन को प्रेजेंट करना या सिखाने का काम कुछ अधूरे ज्ञान और मूर्खों वाले सेवकों के द्वारा होता था, और जिसके चलते आप लोगों ने जब मसीह मंथन को सुना, मुझे सुना और आपको पता चला, बात को आपने कंपेयर किया, आकलन किया, जांचा, परखा और फिर आपने तय किया कि अब हम उस चर्च में नहीं जाएंगे। जी, आपने ठीक सुना, अब हम उस चर्च में नहीं जाएंगे। और फिर प्रश्न उठता है, भारत के 29 राज्यों में, मैं रख दे रहा हूं, भारत के 29 राज्यों में इन सभी जगहों पर या इन सभी जगहों में से किसी एक पर आप आते हैं, रहते हैं, आप स्टेट से हो किसी भी, और वहां से आपका ये प्रश्न है कि पास्टर डैनियल अब तो चर्च नहीं रहा, क्योंकि जिस चर्च में हम जाते थे 10 साल से, 20 साल से, 15 साल से जो भी जाते थे वहां तो गड़बड़ है, खास करके जिब्रिश। अब हम क्या करें? मैयत कौन कराएगा, यानी फ्यूनरल, शादी कौन कराएगा बच्चों की, या डेडिकेशन, बैप्टिज्म, और फिर हमारा देखरेख कौन करेगा? तो आप लोगों को बता दूं कि मसीह मंथन आप सभियों की, जिस जिसके पास में चर्चेस नहीं है और जो मसीह मंथन के साथ में जुड़कर परमेश्वर के काम को आगे बढ़ाना चाहता है या सीखना चाहता है, उन सब की जिम्मेदारी हम लेंगे। आपने बिल्कुल ठीक सुना, उन सब की जिम्मेदारी हम लेंगे। आपकी मैयत से लेकर, शादी से लेकर, बैप्टिज्म से लेकर, समर्पण से लेकर, जिसको बच्चे का डेडिकेशन कहते हैं, उन सभी चीज़ों की जिम्मेदारी, आपको सिखाने की जिम्मेदारी, चर्च प्लांटिंग की जिम्मेदारी, मेकिंग डिसाइपल्स की जिम्मेदारी हम सब लेंगे। आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है, बस इतना है कि आप हमसे कनेक्ट हो जाए। तो मैं वापस से आपको कहना चाहता हूं कि सुबह 10 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक आप जो है इस नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं, और इसके अलावा आप लोग जो है इन नंबरों पे भी फ़ोन कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं।
मैं उन सभी का वेलकम करता हूँ, उन सभी को फिर से कहता हूँ, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है कि कलीसिया नहीं है, हम अकेले हैं, आप अकेले नहीं हैं। सबसे बड़ी बात, प्रभु आपके साथ है और फिर हम मसीह मंथन आपके साथ है। आशा करता हूं कि आप इस बात को समझ गए। ना दोस्तों, आशा जी को आप कॉल कर सकते हैं जो भारत के बाहर देशों में, विदेशों में रहते हैं। वहाँ से आप अगर जुड़ना चाहते हैं भारत के बाहर, आप हमसे जुड़ सकते हैं आशा जी को कॉल करके। नेपाल के लिए सिस्टर समझना, ये कोऑर्डिनेटर हैं और हम चाहते हैं कि आप इनको कॉल करें और नेपाल में आप लोग जो हैं सेविकाई इनके माध्यम से कर सकते हैं खरी शिक्षा के साथ। पाकिस्तान के लिए ब्रदर विशाल शाकिब को आप कॉल कर सकते हैं और पाकिस्तान वाले जितने हमारे भाई हैं वो लोग आप, आप लोग जो हैं हमसे जुड़ सकते हैं। उसके अलावा मसीह मंथन बैठक की जो नए विश्वासियों के लिए प्रार्थना टीम है, मैं चाहता हूं कि आप लोग इनको संपर्क करें और अपनी अपनी प्रार्थना निवेदन खास करके नए लोग आप लोग दे सकते हैं। आपकी मुफ्त बाइबल के लिए मैं चाहता हूं कि आप लोग उसको रिसीव करके होल्ड पे रखो। मुफ्त बाइबल के लिए आप लोग जो हैं पिन निकालो, बोलो, कनेक्ट करेंगे, आप होल्ड पे रहिए। <clears throat> मुफ्त बाइबल आप लोगों को दी जाएगी, ये नंबर है। साथ ही साथ ब्रदर नील जॉय जी को भी कॉल कर सकते हैं। आप लोगों के लिए जो है ये मोबाइल क्या कहते हैं, बाइबल हम उपलब्ध कराएंगे। ओके, साथ ही साथ सिस्टर मीनल को कॉल कर सकते हैं मैट्रिमोनियल के लिए, क्योंकि सिस्टर श्वेता जी जो है वो आ, किसी वजह से आ, अपने कामों में व्यस्त है, लेकिन बहुत जल्दी वो वापस आ जाएंगे। मंथली सपोर्टर्स के लिए मैं चाहता हूं कि आप लोग जो हैं आगे आएँ, बढ़ चढ़ कर काम करें और प्रभु की महिमा करें। मकसद क्या है? खरी शिक्षा फैलाना, गलत जो शिक्षाएं हैं उसको एक्सपोज करना, उजागर करना, और मैं ये करते जा रहा हूँ। आज भी एक वीडियो हमने डाली थी फाइव फाइव मिनट्स वाले कॉन्सेप्ट में, और आशा करता हूँ कि आप लोगों ने उसको देखा होगा। साथ ही साथ यूट्यूब के जो मेरा चैनल है सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। याद रखें, Daniel Raj यूट्यूब चैनल से पैसे नहीं कमाता। फेसबुक में जितने आप लोग हैं मुझे लाइक और फॉलो कर सकते हैं, और मेरा पेज कुछ ऐसे दिखता है। और याद रखिए, ये थंब आपको प्रेस करना है, आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। प्रचारकों का झुंड अगले हफ्ते से या अगले महीने से हम शुरू कर रहे हैं, और अगर अभी भी कोई जुड़ना चाहता है, याद रखिए उन्हीं को मौका है जो जिब्रिश नहीं बोलता। आप सभी को सिखाएंगे कैसे प्रचार करना है, बाइबल को कैसे पढ़ना है, कैसे अच्छे प्रचारक बनना है, सही कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना है बाइबल को, और जिसके लिए आपको नंबर पे कॉल करना है, और ये बिल्कुल मुफ्त है। ओके, या 500 स्टूडेंट्स को एक बैच में हम ट्रेन करेंगे। नवंबर से शुरू हो रहा है, 20 दिन का, और इस डेट के मुताबिक हम शुरू करेंगे। आने वाला सैटरडे, 3 दिन के बाद, अगर मैं गलत नहीं हूँ, इस पुस्तक पर मैं आपको स्टडी दूंगा। तो मैं चाहता हूँ आप लोग इसके लिए भी तैयार रहें। चलिए दोस्तों, आज का पहला कॉल हम लेना चाहेंगे। जी हेलो, हेलो जी
हेलो। जी, प्रेज़ the Lord pastor ji.
Ji, praise the Lord.
अ, पहले तो मैं धन्यवाद करती हूँ आपका, मैं हर लाइव देखती हूँ और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला है और बहुत कुछ सीखती हूँ और मैं गुजरात से हूँ।
जी जी
तो मेरा एक सवाल था आपसे पास्टर जी।
जी
अ, हमारे यहाँ पे गुजरात में दीपावली के दूसरे दिन नया साल मनाते हैं सब लोग।
जी।
तो क्या मसीह लोग को ये मनाना चाहिए दीपावली, मतलब किसी को हैप्पी, हैप्पी दीपावली और हैप्पी न्यू ईयर बोलना चाहिए?
ओके, क्या क्या हैप्पी न्यू ईयर?
हाँ, हैप्पी न्यू ईयर और मतलब हैप्पी दिवाली की मसीह को बोलना चाहिए किसी को?
ओके ओके ओके, इस बहन का हम सबसे पहला स्वागत करते हैं। हैप्पी न्यू ईयर, नए साल की शुभकामनाएँ। ये तो आप बोल ही सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन किसी भी मूर्ति पूजा से संबंधित, वो चाहे दिवाली हो, वो चाहे होली हो या एक्स वाई जेड, मसीह लोगों को जो यीशु के पीछे चलते हैं, याद रखिए, जो मेरा हिंदू भाई, बौद्धिस्ट, मुस्लिम या कोई भी आप लोगों के जो भी फेस्टिवल्स होते हैं, मैं आप सभी को बता दूँ कि ये प्रोग्राम मसीह प्रोग्राम है और मसीह लोगों को एजुकेट किया जा रहा है। आपको किसी प्रकार से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप जो कर रहे हैं, जब तक आपकी सत, आपको सब, जब तक सत्य नहीं पता चलता, आप शायद उसी में, उसी को सच मानेंगे, वो बात अलग है। लेकिन जो सत्य को जान चुका है, यीशु की बातों को समझ चुका है, जिसकी आत्मिक आँखें खुल चुकी है, बुद्धि खुल चुका है, वो उनकी बात कर रहा हूँ। उनको किसी भी प्रकार से जो है ये नहीं कहना है कि आपको जो है हैप्पी दिवाली या एक्स वाई जेड, जैसे बहन ने पूछा। एक विचित्र प्राणी ने, उसका नाम नहीं लिखा उसने, उसने व्हाट्सएप पर हमारे मसीह मंथन के एक भाई हैं, उसको भेजा और कहा कि जो अविश्वासी होते हैं, खास करके हिंदू, उनको अगर आप हैप्पी दिवाली विश नहीं करोगे तो उनको चोट लगेगी और दूसरे शब्दों में वो सुसमाचार के लिए नहीं खुलेगा और साथ ही साथ वो जो है प्रभु से नफरत करने लगेगा, साथ ही साथ आपसे भी नफरत करने लगा। ए मेरे भाई, बहुत ध्यान से, हाँ, उस महामूर्ख ने पौलुस का वो स्क्रिप्चर भी नीचे डाला था जहाँ पे पौलुस कहता है कि मैं यहूदियों के लिए यहूदी और यूनानियों के लिए यूनानी बन गया। तो कहीं आपका जो नॉलेज है, जिसको मैं कहता हूँ बकवास का नॉलेज, आप कहीं ये तो नहीं कह रहे हैं कि पौलुस जो है वो मूर्ति पूजा करता था? बिल्कुल गलत। <laughs> पौलुस खुद डांट लगाता है, दूसरा कुरिन्थियों छठवां अध्याय वचन सोलह, वो कहता है कि परमेश्वर का और मूर्तियों का, लूसीफर का और परमेश्वर का, पहला कुरिन्थियों दसवां अध्याय वचन बीस में भी कोई रिश्ता नहीं है, कोई नाता नहीं है। ज्योति के संतानों का अंधकार के संतानों के साथ किसी प्रकार का कोई नाता नहीं है। और संसार के ज्ञान को परमेश्वर मूर्ख ठहराता है, नफरत करता है परमेश्वर संसार के ज्ञान से और तरीकों से। उसके बावजूद हम उनके बीच में रहते हैं, हमें सुसमाचार सुनाना है, सत्य की बातों को रखना है। वो सुनते हैं, प्रेज गॉड, नहीं सुनते, टाटा बाय बाय नमस्ते।
क्योंकि बाइबल में यीशु ने खुद साफ कहा है, मत्ती सात का छह में, कुत्तों और सुअर के आगे मोती मत डालो। मैं वापस कहता हूं, इस बहन के प्रश्नों के द्वारा आप लोगों को सुसमाचार को सस्ता मत बनाइए। नंबर वन, यीशु को भी सस्ता मत बनाइए, उसके सुसमाचार को, बाइबल के वचनों को सस्ता मत बनाइए। उद्धार, मोक्ष, सैल्वेशन, ये सब के लिए है। रास्ता तब तक खुला है, दरवाजा तब तक खुला है जब तक यीशु नहीं आ जाता। लेकिन उसमें मिलावट करके लगे हाथ ये भी कह देता हूं, कुछ पास्टर्स चर्च के ऐसा कहते हैं क्योंकि संसार को जीतना है, जवानों को जीतना है, हम थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं चर्च को, तो ऐसा कुछ करते हैं जो पब्लिक को अच्छा लगे। जबकि इफिसियों पांच का दस कहता है कि परखो के प्रभु को क्या अच्छा लगता है। ये कहते हैं कि लोगों को क्या अच्छा लगता है वो करते हैं। मूर्खता का काम चल रहा है। किसको क्या तकलीफ हो रही है, किसको क्या चोट पहुंच रही है, उसके बेस पे नहीं सुनाना है सुसमाचार। <laughs> सबसे पहली बात मैं बार-बार कहता हूं, आज भी कहता हूं कि जिसको हम सुसमाचार सुना रहे होते हैं ना, उसके ऊपर मेहरबानी हो रही होती है, क्योंकि वो सत्य को जानेगा, अपना जीवन अनंत काल के लिए प्रभु के पास बिताएगा, ना कि नर्क में। तो ऐसे लोगों को हम ऐसे कैसे कह सकते हैं कि जो तुमको बचाना चाहता है उसके साथ कॉम्प्रोमाइज कर लो, लेकिन आपके साथ नहीं कर सकते। जिस दिन उसकी आंख खुलेगी ना, तो पलट कर आप ही को डांटेगा, यार तुम कैसे मसीह थे, जबकि ये सब ठीक नहीं है, तुम तो हमको ही ये सारी विश किया करते थे। तो मैं फिर कहता हूं, जितने प्रचारक हैं और वो जिसने व्हाट्सएप पे वो पोस्ट भेजा है कि हैप्पी दिवाली बोलने से अगर किसी का मन जीत सकते हैं, हे भाई, सुसमाचार को उनके तरीके से नहीं सुनाना है, सुसमाचार को मसीहा के तरीके से सुनाना है। तभी जाकर तो पौलुस कहता है कि मैं सुसमाचार से नहीं लजाता। वो छोड़िए, और एक बोलता हूँ, आशा करता हूँ कि सिस्टर सुन रही है। जी सिस्टर, या बहुत ध्यान से सुनिए। अगर ऐसा होता ना तो फर्स्ट सेंचुरी के मिशनरी, पहले सदी के सेवक, वो सब के सब क्रूस पे नहीं मरते, पतरस को उल्टा क्रूस पे लटकाया, आरी से नहीं चीरे जाते, जिसका जिक्र इब्रानियों का किताब ग्यारहवें अध्याय में पौलुस करता है। The heroes of faith, मतलब जो विश्वास के नायक हैं उनका जिक्र करता है। पत्थर से मारे गए, आरी से चीरे गए, जिंदा जलाए गए। क्यों? उनके विश्वास के चलते। क्योंकि उस वक्त के लोग कहते थे अरे तुम ऐसे हो, तुम ऐसे हो, तुम तो पूरी की तरह। तो उन्होंने नहीं कहा अरे कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं। नो, शद्रक मेशक अबेदनगो को सिर्फ झुकना था भीड़ के साथ में। वो ऐसे कह सकते थे अरे एक काम करते हैं, सैंडल को लेस लगा रहे हैं, ऐसे करके झुक जाते हैं, किसको पता चलेगा कि हम जो है तो सैंडल का लेस कस रहे हैं, बाकी तो लगेगा कि हम मूर्ति के सामने झुक रहे हैं। ऐसा कुछ चालाकी कर सकते थे, लेकिन नहीं किया। उन्होंने बिल्कुल साफ कहा कि हम नहीं झुकेंगे, मतलब नहीं झुकेंगे। दानियल कहता है तेरे खाना नहीं खाएंगे, मतलब नहीं खाएंगे।
हद है साहब। <laughs> तो मैं उन सभी को कहता हूं कि जिसको पसंद आता है ठीक है, नहीं आता है नमस्ते, आप अपने रास्ते हम अपने रास्ते। ओके सिस्टर, आशा करता हूं आप समझ गए।
जी हाँ। आ, मैं पास्टर जी मतलब मुझे एक साल हुआ इसमें मसीह में आए हुए विश्वास में, और मतलब हमारे जितने भी कलीसिया के विश्वासी लोग हैं ना, वो सब मतलब आज न्यू ईयर मना रहे थे, लेकिन मेरा दिल इस बात के लिए गवाही मतलब अगुवाई नहीं हुआ तो मुझे नहीं अच्छा लगा।
जी जी
मैंने तो कुछ भी नहीं किया, मैं केवल प्रभु के वचन पढ़ती रही और उसी में रही, तो मुझे अच्छा नहीं लगा वो बात, मतलब मेरे आत्मा ने मुझे हाँ नहीं बोला कि ये कर सकते हैं।
जी। या सही। <laughs> इनको आए सिर्फ एक महीना हो गया, एक महीना या एक साल, एक साल। और सोचिए इनका जो, आ, जो कमिटमेंट है प्रभु के प्रति क्या मजबूती है। ये भी तो उसी बैकग्राउंड से आई है ना। तो मैं वापस कहता हूं कि कॉम्प्रोमाइज की जिंदगी मत जियो, बिल्कुल सटीक जीवन जियो और सबको बताओ कि हमारा फेथ क्या है। अगर वो सुनते तो ठीक है, नहीं सुनते तो नहीं है। वो अपने रास्ते, हम अपने रास्ते। मिलावट क्यों? आप धोखे में क्यों रख रहे हैं लोगों को? बिल्कुल अपना पक्ष साफ रखिए। और ऐसे लोग ही हैं जो दोगला जीवन जीते हैं। यीशु ने साफ कहा है, एक पैर संसार में, एक पैर प्रभु में, आप कभी नहीं जा पाओगे स्वर्ग में। जी सिस्टर।
जी जी, thank you.
Yeah yeah thank you, God bless. Okay okay okay.
Thank you ji.
Wow. <laughs> Next call. Hello.
Hello.
जी
Hello.
जी, आपका जो पीछे चल रहा है ना प्रोग्राम, उसका आवाज बंद करिए, अन्यथा कॉल काटना पड़ेगा हमें।
हाँ। हाँ जी, हाँ जी। अ, पास्टर जी जय मसीह की।
जी
हाँ अ, पास्टर जी आपसे एक सवाल था कि अ, मत्ती दो का उन्नीस, हेरोदेस के मरने के बाद प्रभु के दूत ने मिस्र में यूसुफ को स्वप्न में दिखाई देकर कहा, उठ बालक और उसकी माता को लेकर इजराइल के देश में चला जा, क्योंकि जो बालक के प्राण लेना चाहते थे वे मर गए।
जी,
ठीक है। और मत, जो लूका तेईस के नौ में लिखा है, हेरोदेस के सामने यीशु, हेरोदेस यीशु को देखकर बहुत ही प्रसन्न हुआ क्योंकि वह बहुत दिनों से उसको देखना चाहता था। और इसी में है तेईस का ग्यारह, तब हेरोदेस ने अपने सिपाहियों के साथ उनका अपमान करके खट्टों में उड़ाया और भड़की भड़कीला वस्त्र पहनाकर उसे पिलातुस के पास लौटा दिया। तो ये हेरोदेस का समझ में नहीं आया थोड़ा।
आपका क्वेश्चन क्या है सिस्टर?
ये हेरोदेस तो पहले शुरू में मर गया था ना, अभी तो यीशु, हाँ मत्ती में हेरोदेस के मरने के बाद ही तो यीशु मिस्र से आया था।
ओके, ठीक है ठीक है ठीक है। आपसे कुछ पूछना चाहता हूं पहले, आपको जवाब देने से पहले। आप कब से प्रभु में हैं?
जी।
मतलब कितने समय से प्रभु में हैं?
हाँ हाँ, हो तो गया आठ दस साल, लेकिन
आठ दस साल। एक मिनट, जो पूछता हूं उतना ही बोलना है।
जी।
आप कितने साल से हैं? दस साल से।
जी।
ओके, बाइबल कितना पढ़ती हैं आप?
आ, हाँ पढ़ लेते हैं, थोड़ा ही पढ़ पाते, इतना ज्यादा नहीं।
हम्म, इसीलिए दिक्कत है आपको। और जितने दर्शक देख रहे हैं तकरीबन 500 के आसपास, मैं आपको भी बता दूँ, आप जब तक बाइबल को ठीक से नहीं पढ़ोगे, 10 साल हो गए इस बहन को, लेकिन कहती हैं कि थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं, मेहरबानी नहीं करते ना प्रभु में आकर। हाँ, मेरा जो स्टेटमेंट है वो सख्त ज़रूर है, लेकिन आपको इलाज करेगा, क्योंकि डॉक्टर जब इलाज करता है ना तो प्यार प्यार से नहीं करता, वो चाहता है कि जो पस फंस गया है उसको पूरी तरह से निकाले। मेरा मैसेज, मेरी बातें यूँ ही होती हैं। तो मैं वापस कहता हूँ कि आप अगर प्रभु में आ गए हो तो पूरी तरह से आओ, अधूरा अधूरा मत आओ। आपको बाइबल पढ़ना है मतलब पढ़ना है, बाइबल की जानकारी हासिल करनी है मतलब करनी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि दुनिया में कितने लोग हैं जिनको पढ़ाई नहीं आती, आपको आई है तो आप उसका क्या कर रहे हो। तो मैं सिस्टर आपसे फिर कहूँगा, आपका जवाब तो मैं दे देता हूँ, लेकिन आपकी जो खुराक है ना, आत्मिक खुराक, उसको बढ़ाइए। आपको खूब बाइबल पढ़ना है, कम से कम 30 से 40 चैप्टर पढ़ना है सिस्टर।
ठीक।
या अगर ये नहीं करें ना तो फिर आगे और दिक्कत आ जाएगी। अब आते हैं इनके प्रश्न पे, जो उत्तर मैं देना चाहूँगा कि बाइबल के अंदर हेरोदेस एक ही नहीं था, जो यीशु के वक्त था वो भी हेरोदेस है। उसके बाद जब यीशु 33 साल के होकर सेविकाई कर रहे थे, वहां पे भी एक हेरोदेस है। तो कम से कम 3 से ज़्यादा हेरो-, हेरोदेस का जिक्र बाइबल के अंदर है। जॉन द बैप्टिस्ट के टाइम पे भी एक हेरोदेस है, फिर उसके बाद में तो हेरोदेस, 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 आ, हेरोद, हेरोद, हेरोद इंग्लिश में ये एक नहीं है, कम से कम 3 है। तो ये उसकी बात नहीं हो रही है सिस्टर, जो यीशु के टाइम पे था वो मर गया, बाद में और एक आया। हेलो जी, तो ये वो हेरोदेस नहीं है, या अलग-अलग है।
हाँ। ठीक।
ओके या हाँ, आशा करता हूँ कि आप लोग समझ गए।
ओके।
मैं वापस कहता हूँ, आप लोगों को खूब बाइबल पढ़ना है, जो मसीह में है पूरी जानकारी रखो। देखिए मैं एग्जाम्पल देता हूँ, इसके पहले कि दूसरा कॉल उठाऊं। आप जब कोई जर्नी में होते हैं ना, सफ़र में होते हैं, आप क्या करते हैं, आप पूरी जांच करते हैं कौन सा बस जाएगा, बस का नंबर क्या है, ट्रेन का नंबर क्या है, प्लेन का नंबर क्या है। अभी जब मैं गया था यहाँ पे, आ, कहाँ गया था मैं अभी, आई थिंक दिल्ली, उसके पहले गोवा, दिल्ली गया था मैं। तो जो टिकट व्हाट्सअप के माध्यम से हमारी जो टीम है, मैनेजर है, उन्होंने भेजा था, तो मुझे जांचना पड़ता था कि ये फ़्लाइट का नंबर फिर वहाँ पे स्क्रीन का नंबर मैच करता है कि नहीं करता है। फिर अंदर बैठने के बाद, क्योंकि गलत फ़्लाइट पे बैठ गए तो अलग गलत जगह पे उड़ जाओगे। हाँ, ये चांसेस अलग है कि आप गलत फ़्लाइट पे नहीं बैठ सकते, लेकिन डर तो रहता है ना। तो आप पूरी जानकारी का पता लगाते हैं बस की, हर चीज़ की, और साथ ही साथ आप क्या खा रहे हो, ये क्या चीज़ से बना है, एक्स वाई जेड। वैसे ही आत्मिक जीवन की जानकारी अगर आपको नहीं है तो फिर मसीह में हो क्यों आप? <laughs> और दिक्कत क्या होती है पता है, जब आप ठंडे पड़ जाते हो, आप, अ, कमजोरी का जीवन जीते हो ना, तो ये सो कॉल्ड जो अपने आप को सेवक कहते हैं, लूसीफर की तरफ से चुपके से घुस गए, ये आप लोगों का फायदा उठाते हैं।
वो प्रार्थना नहीं आती, पास्टर जी प्रार्थना कर दो, हमको समझ में नहीं आ रहा है, पास्टर जी घर पे आके हमको बता दो। फिर वो चुपके वाला सेवक आता है आपके घर पे, कहता है कि मैं कुछ देख रहा हूँ, घर में दुष्ट आत्मा है। आप डर जाते हैं, कहते हैं कि यहाँ पे कोई जिंदा सुअर गाड़ दिया जादू करके, उससे आपको छुटकारा मिलेगा, दस हजार बीस हजार दे दो, और आप लोग डरपोक की तरह उसको उठाकर दे देते हैं। ये तमाशा चल रहा है मसीहत के अंदर। और क्यों चल रहा है? क्योंकि आप एजुकेट नहीं हैं। मेरा मकसद आपको इतना बोलने का, सख्त बोलने का ये पर्पस है कि आप मजबूत हो जाएं, वचन का पूरा जानकारी हासिल करें। सीखते हैं ना, बच्चे को कहते हैं स्कूल जाओ स्कूल जाओ, आप उनको सिखाते हैं, आप खुद क्यों नहीं सीखते? ये बातें हैं जी। Next call. Hello जी,
hello, जय मसीह की बात।
जय मसीह
पास्टर जी, मैं अलादीन बोल रहा हूँ राजस्थान से।
जी।
मेरा सवाल है पास्टर जी, मेरी मिसेज हॉस्पिटल में एडमिट थी, बच्चे हो रहा था उसको, तो मैंने बीज बोने के लिए बोला था पाँच हजार रुपये, तो वो बीज किस चर्च में दूं या किसी गरीब को दे दूं?
<laughs> अब आपको पता चला मैं क्या कह रहा था अभी थोड़ी देर पहले। अब आप मुझे बताइए, आप इस व्यक्ति को, उस व्यक्ति ने जो अपने आप को सेवक कहता है, उल्लू बनाया कि नहीं बनाया? आइए इनसे बात करते हैं। जी भाई साहब, आपको किसी को नहीं देना है, पहली बात।
हाँ जी।
आपको किसी गरीब को देना है तो आप अपनी मर्जी से दो, लेकिन इस वजह से नहीं देना क्योंकि आपने पैसे दिए तो आपके बच्चे, वाइफ को बच्चा हो गया ना, ये गलत है। ना किसी सेवक को देना है, ना किसी गरीब को देना है। आप सेवक को दो अपनी मर्जी से, गरीब को दो अपनी मर्जी से, लेकिन इस शर्त पे नहीं देना। आपको सिर्फ प्रार्थना करना है प्रभु से, और खुद प्रार्थना करिए भाई साहब। हेलो,
मैं दो साल से दो साल से मस्जिद में नशे छोड़ने की बहुत सी कोशिश की मैंने, लेकिन फिर भी प्रार्थना में बहुत लगा हूँ, बहुत ज्यादा। शाम को शाम बैठता हूँ एक घंटे अरे।
क्या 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 क्या, साफ बोलिए, स्पष्ट बोलिए।
मैं दो साल से मस्जिद में हूँ, नशे की लत लगी है, वो छोड़ने की बहुत कोशिश कर रहा हूँ और हर रोज शाम को प्रार्थना भी करता हूँ मैं एक घंटे।
ओके, तो आप दो साल से मसीह में हैं और आपको अपने आप से लड़ना है, अपने शरीर पर विजय पाना है, आदतों पे विजय पाना है, और इसकी ताकत आपको परमेश्वर देगा। और साथ ही साथ उसका वचन पढ़ना है। आप जितना वचन पढ़ेंगे, वचन अंदर काम करेगा। ये आपको करना है भाई साहब।
और मुझे एक बाइबल की तो आवश्यकता है, कैसे मिलेगी वो मुझे?
ठीक है, जो नंबर दिए हैं ना बाइबल के लिए, इसी प्रोग्राम में दिए हैं, मैं चाहता हूं कि उनको कॉल करें और आप अपनी बाइबल मंगा लें।
जी, धन्यवाद।
क्या? Okay okay, thank you. Next call. Phone ji, hello hello, next call. Wire हिल गया शायद। या हेलो
हाँ जय मसीह की सर।
जी, बोलिए भैया।
हाँ हमारे चर्च में अ, यूथ को ऐसा बोला जाता है कि जो पर्चे होते हैं दसमांश के
जी जी जी, आप बोलते रहे, मैं सुन रहा हूँ, मैं आपको सुन रहा हूँ, बोलिए।
हाँ तो वो पर्चे अ, चर्च के हर सदस्य को घर घर पहुंचा दो, तो ये बाइबल के अनुसार ठीक है क्या?
जी बिल्कुल गलत है।
जी जी जी।
सबसे पहली चीज़ तो ताइत और दशमांश का कॉन्सेप्ट को मैं क्लियर कर चुका हूँ, और साथ ही साथ मैं चाहता हूँ कि रोमियो की किताब उसका दसवां अध्याय वचन चार, नीता सोलोमन जी अगर आप देख रही हैं तो नीचे डाल दीजिएगा, या जो भी मसीह मंथन का लोग देख रहे होंगे आप डाल दीजिएगा। The book of Roman chapter ten verse four, Romeo दस का चार, वहां लिखा है कि व्यवस्था अंत हो जाती है मसीह में, या मसीहा व्यवस्था का अंत है, ऐसे आप पढ़ोगे तो जितने भी काम व्यवस्था के दायरे में आते हैं, खतना, बलिदान, सैक्रिफाइसेस, ताइत यानी दशमांश, सबात, ऐसे और सात तरह के फेस्टिवल्स यहूदियों के, इन सब को आपको व्यवस्था के दायरे में ही आपको रखना होगा, और वो है इसलिए बोल रहा हूं। तो जब आप किसी भी एक को करते हो तो पौलुस कहता है कि वो श्रापित है, उसको एक नहीं पूरी व्यवस्था पालन करनी पड़ेगी। और जब मसीहा आ चुका है धार्मिकता के लिए यानी सैल्वेशन के लिए, तो फिर हम व्यवस्था पे क्यों चलते हैं, यानी कि दशमांश। और जो भी ऐसी हरकतें कर रहा है कि जवानों को कहता है कि आप दशमांश का लिफाफा घर घर पहुंचा दो, तो मैं उस सेवक को कहना चाहता हूं कि तुम अपने चर्च को क्या सिखा रहे हो, भीख मंगवाना? शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। तो इन हरकतों से बाहर आए, बातों को समझें और मसीह का मजाक ना बनाएं। जी भाई साहब, या नेक्स्ट कॉल।
Okay sir, okay.
हेलो जी, हेलो जी,
हेलो। हाँ sir ji, praise the Lord.
Ji, praise the Lord.
Sir ji, आ, जैसा आपने सिखाया कि आ, वचन और प्रार्थना महत्वपूर्ण है, तो मैं प्रार्थना के विषय में जानना चाहता हूँ सर।
जी।
जैसे आ, कई दूसरे आ, धर्म में कहते हैं कि मैं पांच वक्त का नमाजी हूँ या जो भी है, तो हम आ, प्रार्थना को कैसे करें और कितनी बार करें सर? बाइबल क्या कहती है इसके बारे में? प्रार्थना के बारे में थोड़ा प्रकाश डालिए सर जी।
जी, आप क्या हैं सर? आप खुद यीशु के अनुयायी हैं?
जी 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 सर।
हेलो, आप खुद आप खुद यीशु को फॉलो करते हैं?
यस सर, बिल्कुल सर।
ओके, कब से?
आ, सर लगभग ढाई तीन साल से।
ढाई तीन साल से। ओके, देखिए आप जो अभी मुझसे बात कर रहे हैं ना भैया, वैसे ही आपको यीशु से बात करना है।
जी जी जी।
तो प्रार्थना का कोई किताब नहीं है, प्रार्थना की कोई पुस्तक नहीं है, और प्रार्थना का कोई मैंडेट नहीं है कि भाई ऐसे करो, ऐसे बैठो, ऐसे उठो, बिल्कुल नहीं है। आप लेट के कर सकते हैं, बैठ के कर सकते हैं, खड़े होके कर सकते हैं, चल के कर सकते हैं, आप जहाँ तहाँ कहीं भी आप प्रार्थना कर सकते हैं। और जैसे अभी आप बात कर रहे थे वैसे ही प्रभु से आपको बात करना है। जी भैया।
जी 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 सर। सर एक चीज और पूछना चाहता हूँ।
जी बोलिए।
जैसे सर हम अपने बोते हैं कलीसिया में हो चाहे जैसे ऑनलाइन संस्थानों में जैसे एमएमबी है तो हम अपनी जो स्वेच्छा से जितना हमको दान जो भी कर सकते हैं हम लोग करते हैं।
जी।
तो सर इसके सर इसके महत्व को अ, मैं जानना चाहता हूँ, इसका महत्व क्या कहती है बाइबल सर इसके बारे में?
इसका कोई महत्व नहीं है। <laughs> आप किसी लालच में नहीं देना और ना ही किसी डर से देना, किसी को भी दो, एमएमबी को दो, किसी को भी दो। आपको ना तो लालच से देना है, ना डर से देना है और ना किसी फ़ायदे के चक्कर में देना है। आपको सोच समझ के देना है और ये भी देना है, देखना है कि मैं दे रहा हूँ तो वो पैसा कहाँ जा रहा है, किसके लिए जा रहा है, किसके लिए इस्तेमाल हो रहा है, ये जानकारी आप ज़रूर रखें। और जो कि अगर एमएमबी को देते हैं तो एमएमबी हर चीज़ को बताता है। जी।
जी जी, thank you, thank you so much.
या या God bless, bye bye. Okay, next call. Hello, hello.
हाँ जय मसीह सर।
जी, जय मसीह।
अ, सर मैं बिहार से बोल रहा हूँ सुधा सुधांशु रंजन।
जी, एक मिनट होल्ड करना सर, एक मिनट होल्ड करना ना। जितने कॉल कर रहे हैं मैं आपको बता दूं कि अगर आप इसी प्रोग्राम को पीछे लैपटॉप पे, टैब पे, फ़ोन पे लगाकर फिर बात करोगे तो यहाँ पे जो नितिन बैठा है वो आपका फ़ोन काट देगा, तो वो मत करें। फिर आपकी मेहनत से फ़ोन लगती है, आज आखिरी दिन है, और उसमें भी अगर आप ये करोगे कि पीछे आवाज़ आ रही है तो फिर आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा और ना ही मुझे समझ में आएगा, तो इसका ख्याल रखें। जी भाई साहब,
हाँ सर। अ, सर बोल रहे सर प्रकाशित वाक्य बाईस अध्याय का अठारह उन्नीस सर सम, समझना था।
क्या समझना है उसमें?
अ, सर वो कुछ घटाएगा कुछ बढ़ाएगा भविष्यवाणी की बातों को।
ठीक से बोलिए, कुछ घटाएगा कुछ बढ़ाएगा नहीं। आप कब से प्रभु में?
सर अ, पाँच साल से हैं।
पाँच साल से।
जी।
तो आपको नहीं पता क्या लिखा है प्रकाशित वाक्य बाईस का अठारह और उन्नीस में?
जी लिखा हुआ है मालूम है सर।
तो फिर ऐसे क्यों कह रहे कुछ घटाएगा कुछ बढ़ाएगा? <laughs> आप तो ऐसे हवा में बात कर रहे हैं, स्पष्ट बोलना है आपको।
सर वही वचन के बारे में थोड़ा जानकारी चाहिए था क्या मतलब बोल रहे हैं।
मैं वही तो कह रहा हूँ, मैं वही तो कह रहा हूँ ना आपको, आपके पास में अभी बाइबल है
जी हाँ सर है बाइबल।
तो पढ़ो।
सर पढ़ते हैं। सर निकालते हैं यहीं पे है।
शाबाश, देख रहे हैं आप, ये बिना तैयारी के आए हैं। नेक्स्ट कॉल। या हेलो, हेलो, हेलो। जी।
हेलो।
जी।
जय मसीह की पास्टर जी।
जय मसीह, जय मसीह।
पास्टर जी हमारा कोई बाइबल से सवाल नहीं लेकिन प्रभु पे विश्वास करता हूँ तो हमारे मतलब इलाहाबाद से हैं हम।
जी। जी।
हाँ, मसीह राहुल सर मतलब हमारी जो शादी मतलब हमको प्रभु को जाने दो साल हो गए।
ओके भाई साहब, सबसे पहला तो ये है कि आप अंदर अंदर बात कर रहे हैं, आपको मोबाइल में बात कर रहे हैं तो स्पष्ट बात करिए, क्योंकि आपको पूरी दुनिया सुन रही है, साफ बोलिए।
Yes yes sir yes sir हम हमारी शादी मतलब मसीह लड़की से हो रही है तो हम उससे फ़ोन में बात कर सकते हैं नहीं? हमारे पास्टर बोलते हैं बात करने से शराप आ जाता है।
अरे बाप रे, <laughs> ये कोई नया चीज़ सुन रहे हैं हम।
नहीं सर वो व्यवस्था विवरण में जो है अट्ठाईस का जो है वही मतलब हमको सुनाते हैं कि अगर मसीह लड़की से वचन पूछोगे तो आपके जीवन में शराप आ जाएगा।
मुझे आपके बारे में जानना है, आपकी शादी की बात पक्की हो गई?
यस सर पक्की।
जो पूछ रहे हैं उतना ही बोलना है भाई साहब, या तो हाँ या तो ना। आपको फिर पूछ रहा हूँ, बस उतना ही बोलना है।
हाँ सर हाँ हाँ।
ओके, लड़की विश्वासी है?
यस सर
ओके, आप भी विश्वासी हो?
यस सर दो साल।
ओके, माता पिता राजी हैं?
Yes sir
okay, लड़की के माता पिता?
यस सर
ठीक है ना। और आपकी शादी का डेट फिक्स हो गया?
यस सर जून महीने में।
वेरी गुड। तो फिर आपको बात नहीं करोगे तो बात आगे बढ़ेगी कैसे?
यस सर वही हम
शांत हो जाइए। जितने दर्शक हैं मैं आपको भी बता दूं, <laughs> बाप रे बाप रे, बहुत विचित्र परिस्थिति है। लड़का तैयार है, लड़की तैयार है, लड़का माँ का माँ, लड़का का माँ बाप, लड़की का माँ बाप तैयार है, आ, डेट फिक्स हो गया है, शादी होने वाली है जून में। इनका पास्टर कहता है कि खबरदार अगर लड़की से बात किया फ़ोन के ऊपर, नहीं तो श्राप आएगा। माय गुडनेस, मुझे नहीं पता और मुझे बेचारे पे दया आ रही है। हाँ, इनका ये प्रॉब्लम है कि ये अंदर ही अंदर बात करते हैं, स्पष्ट बात करें लड़की से भी तो शायद इनका अच्छा, अच्छा बन जाएगा। तो इनको भी कहता हूँ, आपको भी कहता हूँ कि जब सब कुछ ठीक हो गया है, आपका पूरा सेट हो गया है, तो बात करिए, क्या दिक्कत है? बिना बात किए फिर आगे बात बनेगी कैसे, एक दूसरे को समझोगे कैसे? जी भाई साहब, आप बिल्कुल बात कर सकते हैं, बिल्कुल बात कर सकते हैं, आपको किसी प्रकार का कोई श्राप नहीं आएगा।
यस यस सर
या बहुत यूनिक सवाल था ये, बहुत अद्भुत और बहुत यूनिक सवाल था, मतलब हटकर था ये। जी अगला कॉल। हेलो, या hello, hello, next call. Hello, hello, जी
hello. जय मसीह की पास्टर जी।
जी, जय मसीह।
सर जी हम सवाल एक पूछना चाहते हैं। हम व्यवस्था विवरण में एक सवाल है चौदह अध्याय का ये पच्चीस वचन।
जी।
इसमें लिखा हुआ है परमेश्वर यहोवा ने चुन लेगा और वहाँ गाय बैल या भेड़ बकरी दाख मधु या मदिरा या किसी भांति की वस्तु क्यों ना हो तेरा जी चाहे उसे बेचकर रुपए से मोल लेकर अपने घराने समेत खा सकते हो।
जी।
तो ये चीज हम जानना चाहते हैं इसमें परमेश्वर ने ऐसा क्यों कहा कि मतलब इसमें मदिरा और मतलब ये सब मना है तो ये क्यों कहा यही चीज मैं जानना चाहता हूँ।
ओके, जैसे आप जानना चाहते हैं ना भाई साहब,
जी जी सर।
वैसे हम भी जानना चाहते हैं कि आप मसीह में कब से हैं?
मैं तो सर 2018 से।
2018 से, तो मतलब आपको प्रभु में आए मात्र चार साल हो गए।
जी जी जी।
जी, तो आप जो बाइबल पढ़ते हैं कितना पढ़ते हैं और कौन कौन सा है, मतलब न्यू टेस्टमेंट ओल्ड टेस्टमेंट क्या क्या पढ़ते हैं आप?
ज्यादातर तो मैं न्यू टेस्टमनी पढ़ता हूँ सर जी। ओल्ड
तो फिर तो फिर आज ओल्ड में कहाँ अटक गए?
का सर?
अभी ये जो आपने प्रश्न पूछा ना, ये तो पुराना नियम है, वहाँ कहाँ अटक गए आप?
हाँ ये मतलब पुराना नियम कम पढ़ता हूँ ज्यादा नया नियम ज्यादा पढ़ता हूँ। पुराने नियम में
तो वही तो पूछ रहा हूँ, जब आप नया नियम पढ़ते हैं तो पुराने में कहाँ अटक गए, वही तो पूछ रहा हूँ आपसे।
पुराना जैसे कोई चैप्टर देख लिया तो उसको पढ़ लिया तो वहीं छोड़ देता हूँ। या जैसे व्यवस्था विवरण पूरा पढ़ा तो उसमें मैं ये चीज
चलो चलो ठीक है, समझ गया मैं ना। दोस्तों <laughs> आप लोगों ने सुन लिया है, मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहता हूँ। सबसे पहली चीज़ इनको भी बता दूँ, आपको भी बता दूँ, मूसा की जो पांच किताबें, उत्पत्ति, निर्गमन, लेव्यवस्था, गिनती, व्यवस्था विवरण, ये जो पांच किताबें हैं इसको कहते हैं तोरा। ये दी गई थी इजरायलियों के लिए, यहूदियों के लिए। वक्त जैसे जैसे बढ़ता चला गया, इजरायलियों में दो ग्रुप हो गया, एक हो गया था नॉर्दर्न इजराइल और दूसरा हो गया था यहूदा, जिसको हम जूडा भी कहते हैं। तो जिसके चलते फिर नबियों, नबी आए, उनको कहते थे तुम ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। तो ये टोटल ओल्ड टेस्टमेंट उत्पत्ति से मलाकी तक का जो किताबें हैं, पढ़ते वक्त में आपको एक फ्रेम सेट करना पड़ेगा कि अन्य जातियों के लिए कुछ है तो उसको पढ़ेंगे, यहूदियों के लिए कुछ है तो उसको पढ़ेंगे। तो ये जो भाई साहब कह रहे हैं कि ये बेच के वो खा लो, वो ये पी लो, एक्स वाई जेड, ये सारे के सारी बातें यहूदियों के लिए, इजरायलियों के लिए है। आज की तारीख में उसका मसीहों से, कलीसिया से, नए लोगों से, अन्य जातियों से इसका कोई कनेक्शन नहीं है। जी भाई साहब,
ठीक है सर यही चीज जानना चाह रहा था सर क्योंकि ये सवाल हमारे दिमाग में काफी दिन से गूंज रहा था कि जबकि ये चीज मना है इसमें फिर भी ये लिखा हुआ है।
अब आपको मैंने बता दिया ना सर, उसी को बार बार बोलोगे तो क्या मतलब है। <laughs> वो ओल्ड टेस्टमेंट में लिखा गया है, आपको पढ़ना है और आगे चले जाना है। ये तब होगा जब आपको पता चल जाए कि क्या आपके लिए है और क्या आपके लिए नहीं है। जी भैया,
ठीक है sir thank you.
या thank you, God bless. Okay, next call. Ji hello.
Hello जय मसीह की पास्टर जी।
जी जय मसीह।
अ, पास्टर जी मुझे एक वो रूत की किताब का जो है कहानी वो पूछना है कि वो उसकी सास जो नाओमी थी धर्मी थी पास्टर जी?
जी।
धर्मी थी तो हाँ तो धर्मी थी तो फिर वो वहाँ जब मुआब उनके जो पति जो पहले खत्म हुए फिर वो दोनों बेटा को जो शादी वहाँ की मुआब में मुआबी स्त्री से की तो क्या उनको नहीं पता था प्रभु को ये पसंद नहीं है मुआब मुआबियों से घृणा करते हैं हाँ?
जी जी, मैं सुन रहा हूँ, बोलते जाइए। किसको नहीं पता था?
ये नाओमी को।
ओके,
हाँ तो ये एलीमेलेक जो उनके पति थे नाओमी ये दोनों पति पत्नी थे तो ये धर्मी थे तो इनके साथ क्यों ऐसा हुआ पास्टर जी?
ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन क्या है इसमें, आपका प्रश्न क्या है?
प्रश्न यही है कि मतलब उनके बेटा लोग खत्म हो गए फिर पति भी खत्म हो गए फिर प्रभु उन पे दया के फिर वो अपने देश वापस फिर।
मैं कहानी नहीं सुनना चाहता हूं, मैं आपका प्रश्न सुनना चाहता हूं। प्रश्न क्या है आपका?
प्रश्न यही है कि उनके साथ क्यों ऐसा हुआ
किसके साथ?
नाओमी के साथ।
<laughs> आप कब से प्रभु में हैं? जी, हेलो, हेलो, हम्म, कट करो अगर आता है तो उठाओ ना। दोस्तों मैं वापस कहता हूं कि ओल्ड टेस्टमेंट का अय्यूब की कहानी, एस्तर की कहानी, रूत की कहानी, यहोशू की कहानी, मूसा की कहानी, दाऊद की कहानी, दाऊद और गोलियत की कहानी, साउल की कहानी, दानियल की कहानी, दुनिया भर की कहानियां हैं। फिर कहता हूं कि जो घटनाएं घटी थी उसको कट टू कट नहीं लिखा है। वो क्यों गए, कहाँ गए, ऐसा क्यों किया, उसने उसके साथ शादी क्यों किया, उसकी क्या वजह है, कट टू कट नहीं लिखा है। जितना लिखा है उतना हमें समझ में आती है और हमें उसको पढ़ना है। और बाकी जो चीज़ें हैं, परमेश्वर कहता है कि तुम्हारे को वहाँ से कुछ सीखने मिलता है तो सीखना है। हम रूत से क्या सीख सकते हैं? हम रूत से फेथफुलनेस सीख सकते हैं, रूत से विश्वास सीख सकते हैं, रूत से भरोसा सीख सकते हैं, सास के साथ में जो उसका रिश्ता था वो सीख सकते हैं। उसको सबको छोड़ के सिस्टर चली गई है कि उसने वो कहाँ शादी किया, परमेश्वर को जब पता था तो फिर प्रश्न उठता है क्या परमेश्वर रोक सकता था? परमेश्वर क्यों रोकेगा? अगर परमेश्वर रोक सकता था तो आदम को अदन के बगीचे में क्यों नहीं रोका कि तू फल मत खा? बहुत सारी बातें हैं, जो चीज़ें नहीं लिखी हैं उसके अंदर नहीं जाना है, या फिर वो बातें ना तो बाइबल में लिखी है ना ही हमसे पूछेंगे, हम बता पाएंगे कि वो क्या थी घटना और कहाँ। जितना लिखा है उतना ही हम और आप समझ पाएंगे। आया कॉल या हेलो?
हेलो।
ओके, ये अलग है। ओके ठीक है, बोलिए भैया।
जय मसीह की पास्टर साहब।
जी जय मसीह।
पास्टर साहब मेरा एक सवाल था, आपने ए, चौ, चौथा एपिसोड में बताया था कि वो आधार कार्ड जमा कराने के लिए पुलिस वालों को भाई ये किसी को बताने के लिए मतलब।
जी जी, आगे बोलिए, सुन रहे हैं।
तो मेरा मतलब ये मेरा सवाल ये था सर कि वो तो फिर आधार कार्ड जमा कराया फिर वो उसमें तो वो हो गया ना जैसे वो क्या नाम से धर्म बदल लिया ऐसा ऐसा पर्सन है मेरा सर।
क्या बोल रहे हैं आप? <laughs> आपको किसने बोला आधार कार्ड जमा करने के लिए?
नहीं आ, एक फ़ोन कॉल आया था मैंने डेली देखता हूँ आप।
किसको किसको किसको? सुनो सुनो सुनो, शांत हो जाओ। आपको कॉल किसका आया था?
नहीं नहीं आपके ये प्रोग्राम देख रहा हूँ मैं सर।
आपको जो पूछ रहा हूँ सर वो बोलिए। आपको आधार कार्ड देना है, जमा करना है, आपको कोई कॉल आया था क्या?
नहीं कॉल नहीं आया था सर मेरा आपने एक कॉल आया था आपके पास मैं सुन रहा था जिसे लाइव प्रोग्राम चल रहा है ना अभी आपने।
तो जी।
ऐसे प्रोग्राम देख रहा था मैं आपका ही उसमें एक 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 भैया ने प्र, सवाल किया कि कोई पास्टर है जो मेरे से आधार कार्ड मांग रहा है।
जी। जी।
तो आपने यूँ कहा था कि वो जमा कराओ नहीं तो कोई पुलिस वाला कभी कोई यूँ पूछेगा आपसे कि मसीह में आ गए हो या नहीं आए हो आप।
ओके, तो आप ये कह रहे हैं कि मैंने कोई प्रोग्राम में कहा था कि आधार कार्ड जमा करा, ये बोल रहे हैं आप?
हाँ जी जी।
हाँ, तो इसमें दिक्कत क्या है?
तो सर वो तो वो हो गया ना कि जैसे धर्म बदलने वाली बात हो गई।
आपको किसने बोला कि आधार कार्ड देने से धर्म बदलते हैं? ये कहाँ लिखा है?
सर है सर?
ये कहाँ, ये कहाँ लिखा है कि आधार कार्ड जमा करने से धर्म बदल जाता है?
नहीं वो थोड़ी सी लाइन भूल गया सर मैं थोड़ा वो ध्यान नहीं रहा मेरे को।
<clears throat> तो एक काम करो, जाके वापस देखो, ठीक से देखो। और आपको मैं अभी बता देता हूँ कि अगर कोई आधार कार्ड देता है ना तो उसके पीछे वजह है। हम चाहते हैं कि सिक्योरिटी रीज़न के लिए उनका आधार कार्ड जो है, कोई संस्था है, चर्च है, मसीह मंथन है, हम भी खुद मांगते हैं, हमें पता तो हो कि बंदा जो कॉल कर रहा है वो भारत का है कि कोई और देश का है, हमें पता कैसे चलेगा?
अच्छा अच्छा सर मैं मैं हाँ।
तो उसमें दिक्कत क्या है?
मैं ऐसा समझ रहा था कि सर ऐसे
आप गलत मत समझो ना भैया, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, तो दूसरा एंगल भी तो देखो।
जी जी। तो हम, हम जैसे हमने तो प्रभु को जन्म दिया तो दुनिया को थोड़ी दिखाना भाई मैं ये हूँ ये हूँ फलाना ढिकना।
या आप प्रभु को दिखा सकते हो, प्रभु आपको जानता है, आप प्रभु को जानते हैं, लेकिन आप एक दूसरे को जानने के लिए, एक दूसरे को जानने के लिए तो हमें समझना होगा ना कि आप कौन हैं।
जी सर।
हम इतने बड़े ज्ञानी तो नहीं होंगे साहब कि आप जहाँ बैठे आपकी पूरी कुंडली हमको पता चल जाए।
जी सर जी sir.
Anyway, thank you. Okay, next call. या हेलो।
हेलो
जी
सर मैं अरुणाचल प्रदेश से बोल रहा हूँ।
जी
आ, मेरा ये पूछना है ना
जी
तो हेब्रू टेन फोर्टीन
जी
वहाँ में लिखा है कि कि के द्वारा हमेशा के लिए शुद्ध है।
सर आपको बिल्कुल साफ बोलना होगा, जोर से बोलना होगा। आप क्या बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है, जोर से बोलिए।
हेब्रू का
जी।
Book of Hebrew chapter ten verse fourteen.
जी।
तो वहाँ में लिखा है कि एक ही बलिदान के द्वारा हम लोगों को शुद्ध किया गया है ना।
जी।
तो हम लोग अभी आ, पाप, मेरा अभी पाप नहीं है, ऐसा हम विश्वास कर सकते हैं।
मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। नेक्स्ट कॉल। <clears throat> या हेलो, हेलो, ओके, जितने दर्शक देख रहे हैं मैं आपको जल्दी से बता दूँ, या उठाओ, या हेलो।
हेलो।
जी।
जय मसीह की पास्टर जी, मैं मुंबई से बोल रही हूँ।
जय मसीह, जय मसीह जी, बोलिए।
अ, मेरा एक सवाल है कि जैसे कि, अ, सिस्टर मतलब औरतों में बपतिस्मा लेने के बाद जो मतलब टिकली लगाना, मंगलसूत्र पहनना, ये मतलब गलत है क्या?
जी। नहीं नहीं नहीं, सुनिए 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 सुनिए, बहुत अच्छा सवाल किया बहन ने और इनका स्वागत है।
नहीं।
और जितने भी देख रहे हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, मतलब दुनिया के जिस किसी भी कोने से आप लोग देख रहे हैं, एक होता है कल्चर, एक होता है आपका कल्चर संस्कृति जो भी है, एक होता है मूर्ति पूजा, मूर्ति से संबंधित सच्चे परमेश्वर को छोड़ पत्थर की, लकड़ी की, जानवर की, जीव जंतु की, पक्षी की, इंसानों की, उसको छोड़, मतलब वो तो बिल्कुल मना है बाइबल के अंदर, सख्त मना है, परमेश्वर को इस बात से नफरत है। उसके अलावा महाराष्ट्रन कल्चर अलग है, साउथ का कल्चर अलग है, नॉर्थ का कल्चर अलग है, साउथ का कल्चर, सबका अपना अपना कल्चर, अफ्रीकन कल्चर अलग है, जो चाइनीज़ वाले हैं, कोरियंस वाले, उनका कल्चर अलग है, जो फॉरेनर्स हैं उनका कल्चर अलग है। तो जिस जो कल्चर में शादी की बातें हैं, लेकिन मूर्ति पूजा नहीं है, स्वीकार है, आप कर सकते हैं। कपड़े हो, पहनना हो, जैसे बहन ने कहा, आ, क्या कहते हैं, मंगलसूत्र है, बिहार में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश, बहुत सारे कल्चर है कि भाई अगर शादी हो गई है तो पत्नी का पता कैसे चले, सिंदूर है लेकिन मूर्ति पूजा नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे ऐसे कपड़े हैं जो मूर्ति पूजा नहीं है लेकिन वो मैच नहीं करते। अच्छा, कुछ लोग हैं मसीहत में, कहते हैं कि देखो ये मसीहत का फ्रेम है, फ्रेम समझते हैं, ये एक डब्बा होता है मसीहत का, क्रिश्चियनिटी का डब्बा, उसमें डाल देते हैं सफ़ेद कपड़ा, गोल्ड नहीं पहनना, ये नहीं पहनना। उनको तो बड़ी चिढ़ मचेगी अभी मेरी बातों से, वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे, मैं जानता हूँ इस बात को, लेकिन वो डब्बे से बाहर आओ।
यीशु बिल्कुल साफ कहते हैं मत्ती की किताब अट्ठाईसवां अध्याय वचन अठारह से, वो कहते हैं go to the nations, nations. प्रकाशित वाक्य पांच का सात, प्रकाशित वाक्य सात का नौ लिखा है ट्राइब लैंग्वेज पीपल नेशन, कुल जाति भाषा लोग। तो वहां क्यों लिखा है कुल जाति भाषा लोग? जातियों में जाओ, कल्चर में जाओ, क्यों? वो छोड़िए। यीशु यहूदी थे, ये बात सब जानते हैं, बाइबल भी बताती है। यीशु का फेवरेट फूड क्या था? फिश, मछली। लेकिन बहुत सारा कल्चर है जहां पे जो नॉनवेज है, मीट नहीं खाते, तो क्या करें? उनके ऊपर जबरदस्ती करें कि यीशु फिश खाते थे, पतरस फिश खाता था, नॉनवेज खाते थे, तुम भी खाओ? गलत बात। उनका जो कल्चर है, जो उनका रहन सहन है, बस इतना है कि मूर्ति पूजा से आप लोगों को अलग रहना है। जी सिस्टर।
जी thank you. और एक मुझे पूछना था पास्टर जी, जैसे कि मैं पहले जो मेरे घर पे सिखाने आते थे वो सब यहोवा को मानने के लिए बताते थे, मतलब यीशु का नाम उसमें नहीं आते थे।
जी बोलिए। ओके ओके।
हाँ, पहले आ, मतलब जो कलीसिया थी तो वो सिर्फ यीशु प्रभु है यही सिखाते थे।
जी जी।
तो वो बताते थे किसी के पैर नहीं पड़ने का, किसी के मतलब माता पिता के पैर नहीं पड़ने का। लेकिन जब से मैंने आपका वो वीडियो देखा है, आपने बोला कि आदर की आदर देते हुए हम बड़े के पैर पड़ सकते हैं।
जी जी बिल्कुल।
तो ये हाँ, तो मैं आपके वीडियो कंटिन्यू देखती हूँ और मुझमें मतलब कॉन्फिडेंस बहुत सारा आ गया है, जैसे कि आप आप बात करते हो।
Good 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 good. बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank thank you.
या God bless, God bless. Okay, next call. या हेलो जी, हेलो हेलो हेलो। अरे बाप रे जी भाई साहब, बहुत देर कर दी सनम घर आते आते।
हेलो। हेलो।
अरे बाप रे, आपको सुन रहे हैं सर?
हाँ सर, मैं नागपुर से बोल रहा था, वसंता।
जी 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 बोलिए।
अ, मेरा प्रश्न ये है
जी। अरे बाप रे,
तो वो थोड़ा हम जो मतलब मसीह में है सर।
आपको जल्दी बोलना है सर, आपका पीछे प्रोग्राम आपने जारी रखा है, नहीं तो फोन काट देंगे आपका हम।
नहीं वो जैसा हम बुद्धिस्ट लोग है सर, तो अभी उसमें हम अ, मतलब कोई कार्यक्रम रहता है तो उसमें जा सकते हैं क्या?
अभी फिर कहूँगा, आपका जो भी काम है, कल्चर है, कपड़ा है, ये है वो है, मूर्ति पूजा से कनेक्टेड है, आपको नहीं करना है। रहा सवाल, अभी भाई ने कहा कि कोई प्रोग्राम है बौद्ध का, तो वहां सीखते क्या आप और क्यों सीखते हैं? बाइबल काफी नहीं है क्या आपके लिए?
नहीं नहीं, बाइबल ही पढ़ते हैं और प्रभु को विश्वास भी करते हैं, लेकिन वो जैसा कैसे समाज में वो लोग भी आते हैं ना घर में, वो मतलब वर्गनी वगैरह लेने।
तो आपका प्रोग्राम, आपका प्रोग्राम क्या है?
प्रोग्राम बोला तो वही डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का जो धम्मचक्र प्रवर्तन दिन रहता ना, तो उसमें जाते हैं हम लोग, तो उसमें जा सकते हैं क्या बोला?
जी, मैं वही तो कह रहा हूँ ना, आप ये वो दुनिया का जितना भी प्रोग्राम है, मैं सबकी बात कर रहा हूँ, मैं एक पर्टिकुलर की बात नहीं कर रहा हूँ। आप जब वहाँ जाते हैं तो सीखते क्या है, क्या सीखना है आपको?
सीखना कुछ नहीं, वहाँ मूर्ति पूजक नहीं होते, लेकिन वो कार्यक्रम होता ना खाना वाने का भी,
मैं वही तो कह रहा हूँ ना सर, जो हमारा रास्ता नहीं है। हाँ, आपको अगर जाना है, किसी को गॉस्पेल सुनाना है, आपको उसको वचन सुनाना है, उस पर्पज से बिल्कुल जाइए।
तो उसमें मतलब वही वही आम्बेडकर का थोड़ा कार्यक्रम।
अरे भैया आप नहीं समझ रहे हो, मैं वापस कह रहा हूँ, ठीक से मेरे को सुनिए आप। आप केवल इसी का नहीं, कोई भी काम, दुनिया का कोई भी फंक्शन, कहीं पे जा रहे हैं तो क्यों जा रहे हैं? आपका एक एक टाइम, आपका एनर्जी, आपका हर एक चीज़ कीमती है ना। आप वहाँ यहाँ टाइम पास क्यों कर रहे हो? आपको जाना है, सुसमाचार सुनाना है, उनको बताना है। वहाँ घंटों बैठ के वापस फिर सुन के मतलब क्या हो गया? फिर इससे पता चलता है कि आपका जीवन का दर्शन, आपका लक्ष्य क्या है, उससे ये पता चल जाएगा फिर। जी
हाँ तो नहीं वैसे तो हम अ, मसीह का ये सुनाते हैं बोलना उनको भी,
बस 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 वही करना है भैया।
सुसमाचार सुनाते रहे, समाज में रहना पड़ता ना, तो उसके लिए वो थोड़ा कार्यक्रम में जाते हैं।
<laughs> भैया वही करना है और कुछ नहीं करना। मैं वही कह रहा हूँ, सुसमाचार सुनाने के लिए ही जाना है आपको।
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ,
या okay, God bless. Next call.
ठीक ठीक है।
या हेलो, हेलो, शाबाश। Next call. Hello, hello,
Hello, praise the Lord pastor ji.
जी Ji, praise the Lord.
आ, आ, मैं सैमुअल बोल रहा हूँ। आ, हाँ, मेरा एक क्वेश्चन है, ठीक है।
जी।
How do you, how do you explain Trinity? क्योंकि मेरे पास एक डेफिनेशन है, ठीक है, और मैं, मैं देखा भी हूँ, ठीक है, बहुत जन एक्सप्लेन करते हैं विथ लॉजिक, लेकिन मेरे लिए it's less of logic rather than belief. और अ, हम ऐसे एक्सप्लेन करते हैं कि ट्रिनिटी जो है it's an unconditional love between Father, Son and Holy Spirit. और हमको, और ये एक ह्यूमन लेवल में कॉम्प्रीहेंड करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है, क्योंकि हम अपने मम्मी को प्यार करते हैं, but that is based on condition, that is वो एक कंडीशनल लव होता है, तो हमको समझना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है व्हाट इज अनकंडीशनल लव, ठीक है। लेकिन हम इसीलिए हम इसको लॉजिक की तरह नहीं मानते, हम इसको एक बिलीफ का तरह लेते हैं। तो आपका क्या?
स- ए, एक मिनट भैया, <laughs> आप जल्दी जल्दी इतना कुछ बोल गए। मेरा पहला बात ये आपसे है कि आपका क्वेश्चन क्या है, स्पेसिफिक बोलिए। आपका क्वेश्चन को क्रिस्टल क्लियर स्टेटमेंट में बताइए। What is your question?
What is Trinity?
हाँ, तो आप ट्रिनिटी से चले गए लव के ऊपर, फिर आप पेरेंट्स के लव पे चले गए। तो व्हाट इज ट्रिनिटी, त्रिएकता क्या है? This is your question.
Yes
Okay, जितने लोग हैं, दर्शक हैं, तकरीबन 535 के आसपास में है, आप सभी का स्वागत, भाई का भी स्वागत है। व्हाट इज ट्रिनिटी? ट्रायून का मतलब क्या है, ट्रिनिटी का मतलब क्या है? फादर सन होली स्पिरिट, जिसको हम एक कहते हैं। In the beginning God created the heaven and the earth, ऐसा कहता है। बट अगर आप ओरिजिनल पढ़ते हो हिब्रू में, तो वहाँ पर लिखा है कि in the beginning Elohim created the heavens and the earth. Elohim, Elohim is a plural form, जिसमें फादर सन होली स्पिरिट आता है। अब ये क्वेश्चन उठता है कि तीन ही क्यों? क्योंकि माता यरूशलेम वाले माँ को भी घुसा दे रहे हैं आजकल, तो वहाँ पर माँ नहीं है, वहाँ पर परमेश्वर है। और एक बोल देता हूँ, बीच में मुझे व्हाट्सअप किसी ने किया था, कहा था कि होली स्पिरिट ही है कि शी है? अध्याय साहब, मतलब पवित्र आत्मा स्त्री है या पुरुष है, स्त्रीलिंग पुरुषलिंग क्या है? तो जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो होली स्पिरिट को जीसस जब जब होली स्पिरिट का बात करते थे, the book of John chapter 12 verse 12 है, 14 है, 15 है, 16 है, जब भी भी कहते थे तो वो ही, इंग्लिश में कैपिटल एच है, ही नॉट शी, ओके, तो ही है। तो पिता पुत्र पवित्र आत्मा ये तीनों एक हैं, बट पर्सनैलिटी में तीन अलग अलग व्यक्तित्व हैं, पर्सनैलिटीज हैं। इसके ऊपर मैं टीच कर चुका हूँ बहुत बारीकी से, फेसबुक के ऊपर इसकी वीडियो उपलब्ध है, आप जाकर टाइप कर सकते हैं कि व्हाट इज ट्रिनिटी और what is triune God by pastor DANIEL RAJ, इसको आपको वहाँ पर मिल जाएगा। साथ ही साथ एक और पॉइंट दे देता हूँ ब्रदर के लिए। जब हम यहोवा कहते हैं द ऑलमाइटी गॉड, तो वो भी गॉड है, कैपिटल जी, जी ओ डी। जब हम पुत्र को कहते हैं सन जीसस, तो वो भी गॉड है, कैपिटल जी। जब हम होली स्पिरिट को कहते हैं तो वो भी गॉड है, कैपिटल जी। तो ये तीनों के तीनों गॉड हैं, जिसको ग्रीक में थियोस है, इन द बिगिनिंग, जिसको हम कहते हैं कि आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ में था और वचन ही परमेश्वर था। In the beginning, in the beginning there was a word with God, theos. तो ये जो शब्द है थियोस ग्रीक में भी आया है, ये कैपिटल जी है और परमेश्वर को कनेक्ट करता है। जी भैया
जी, मैं समझ गया।
जी, या तो आपको और कुछ इसमें से पूछना है तो भी पूछ सकते हैं।
देखिए, जिस तरह जीसस क्राइस्ट बोल रहे थे, ठीक है, कि the Father, for I am in the Father and Father is me, the Father is in me. फिर और हम देखेंगे, ठीक है, कि if you have seen the Father you have seen me, ठीक है।
जी।
तो फॉर मेरे लिए लॉजिकली, ठीक है, um, सोचना और समझना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है अनटिल अनलेस, ठीक है, कि अगर Trinity is based on unconditional love between Father and Son and Holy Spirit. मेरा बात आप समझ रहे हैं क्या?
<laughs> आपकी बातों को सुनकर मेरे दिमाग में एक बात आया, उसको क्लियर कर देता हूँ, फिर आपके पास आता हूँ। देखिए, बहुत सारे मुस्लिम्स और जो मुस्लिम के सो कॉल्ड जाकिर नायक और उनका जो लीडर था अहमद शेख और उसके जितने भी चेले चपाटे हैं, ये सारे के सारे कहते हैं how can be a Jesus God, Yeshu God कैसे हो सकता है? क्योंकि जीसस कहता है कि जब फिलिप ने पूछा अ, मुझे पिता को देखना है, परमेश्वर को देखना है, तो वो कहता है जिसने मुझे देखा उसने पिता को देखा है। फिर यीशु के बहुत सारे स्टेटमेंट हैं कि पिता कहता है मैं वो करता हूँ, पिता को मैं देखता हूँ करते हुए फिर मैं वो करता हूँ। ऐसी बातों को जब हम पढ़ते हैं तो हमें समझना जरूरी है कि जीसस जो है वो खुद गॉड है। According to first Timothy chapter three verse sixteen कहता है, अ, जो परमेश्वर था वो जो है मनुष्य बनकर आया। Philippians chapter two verse five onwards कहता है कि परमेश्वर होकर भी मनुष्य का रूप धारण किया। तो जब यीशु पृथ्वी पे थे तो वो मनुष्य थे and he was hundred percent human. तो जब वो मनुष्य है तो उसकी डायलॉग कैसी होगी? मनुष्यों की तरह। उसने तो पद को त्याग दिया है, तो जिसने पद को त्याग दिया है परमेश्वर का, वो, वो, वो उस अथॉरिटी को यूज क्यों करेगा? वो कहेगा कि पिता को मैं देखता हूँ क्योंकि वो ह्यूमन है। ह्यूमन क्यों बना, इसके ऊपर भी बहुत लंबा चौड़ा स्टडी है, क्योंकि पहला ह्यूमन यानी कि पहला आदमी आदम फेल हो गया। जीसस कौन है? दूसरा आदम यानी दूसरा आदमी जो पास हो गया। दूसरे पहले आदम ने पाप किया, दूसरे आदम ने उसी की जगह ली पाप बनकर और मानव जाति को पाप से छुड़ा। तो वो रोल जिसको था वो प्ले कर रहा था, तो लैंग्वेज यही होगी। तो जिसके चलते कुछ लोग कहते हैं कि देखो यीशु की बातें ऐसी है, वो कैसे गॉड हो सकता है? तो मूर्खों की संख्या बहुत है, जिसको समझना और समझाना बहुत जरूरी है। जी भाई साहब।
जी पास्टर, समझ गए।
या I hope. <laughs> Okay, thank you.
हाँ, thank you pastor ji.
या God bless. Okay, I guess ये लास्ट कॉल होगा। जी हेलो।
जय मसीह पास्टर।
जी जय मसीह।
मैं असम से बोल रहा हूँ पास्टर।
जी बोलिए सर।
मैं आपका प्रोग्राम बीच बीच में देखता हूँ पास्टर।
जी।
तो हाँ, मेरा सवाल ये था कि मैं क्रूस, मैं कैथोलिक मंडली से हूँ, तो मैं क्रूस चिन्ह पहले बनाता था, लेकिन आपका जो ये प्रोग्राम देखने का बाद मैं क्रूस चिन्ह बनाना छोड़ दिया हूँ।
अच्छा अच्छा, ओके, ठीक है।
क्या मैं सही हूँ या गलत हूँ, मैं जानना चाहता था।
आप बिल्कुल सही हैं।
हाँ, इस वजह को थोड़ा सा बता दीजिए सर जी।
आ, जी जी जी, देखिए सबसे पहली चीज़, हम क्रूस की पूजा नहीं कर सकते और ना ही क्रूस को रखकर, चिन्ह को रखकर, क्रूस का चिन्ह रखकर, चाहे गले में, गाड़ी के बीच में लटकाना, दरवाजे पे लटकाना, घर पे लटकाना, क्रूस का इस्तेमाल मूर्ति पूजा के कॉन्सेप्ट में नहीं कर सकते। हाँ, अगर मुझे गॉस्पल सुनाना है, किसी को वचन सुनाना है और मुझे बताना है कि देखो ये भैया ये क्रूस ऐसा होता है, हाँ वो बात अलग है कि मैं हाथ से भी इशारा कर सकता हूँ, लेकिन क्योंकि लोगों ने देख लिया होता है, देख चुके होते हैं, तो दो लकड़ी को लगा दो क्रॉस करके और उनको समझाना शुरू कर सकते हैं कि भाई ये था क्रूस, जो कि मैं कई बार करता भी हूँ, और यीशु उसके ऊपर मरा। उस पर्पस से आप क्रूस का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी ने कहा कि क्रूस गले में पहनो भूत नहीं आते, दुष्ट आत्मा नहीं आते, पहनो ज्यादा आएँगे। जी भैया।
जी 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 पास्टर, बहुत बढ़िया पास्टर।
Yeah yeah okay, thank you, God bless. Yeah no more, yeah yeah okay, no more calls, thank you.
Thank you.
दोस्तों नौ बज चुके हैं और आशा करता हूँ कि ये लास्ट एपिसोड, एपिसोड नंबर बारहवां, बहुत मज़ेदार और बहुत सारी बातें सीखने को मिली और आशा करता हूँ कि आप लोग एजुकेट होते हैं। साथ ही साथ ये प्रोग्राम वापस मैं कब शुरू करूँगा मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जितने भी लोग देख रहे हैं आप सभी जितनी जल्दी हो सके खुद को एजुकेट करो। प्रचारकों का जो झुंड है जूम के ऊपर मैं चला रहा हूँ, अपने आप को उसमें शामिल करो और मैं चाहता हूं कि आप सभी परमेश्वर के वचन में मजबूती से आप लोग जो हैं आगे बढ़े। ओके, चलिए दोस्तों इसको खूब शेयर करें, एडिट वीडियो भी आएगी उसको भी खूब शेयर करें। और आज मैंने एक वीडियो अपलोड किया था second Timothy chapter one verse six के अनुसार कि हाथ रखना, लेइंग हैंड्स के बारे में भी प्रचार किया, उसको भी आप लोग देखें और खूब शेयर करें। अपना ख्याल रखें, अगले वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। जय मसीह।